चुके ये स्यासी आज कल एक स्यासदान होते हुए, प्रोफेशनल टेक्नो क्रेड या जो मर्जी डॉक्टर मुझे आप कह लें, कोई मी मानता हूँ, कहते हैं स्यासदान है, तो स्यासदान जो जब तक स्यासी मिर्च मिसाला न डाले, उसकी दुकान का चूरन भी नहीं बिख हैं, और खुद साखता मफरूरी अफ्तियार की हुई है, और आज उन्होंने पारलिमेंट के अंदर नॉमिनेशन्स कर दी हैं, पारलिमानी लीडर तफदील हो गया, चेर्मेन पबलिक अकाउंट्स कमेट्टी बदल गया, तिसका मत्तब यह हुआ कि इमरान खान का बयानिय जीत गया, आपोजिशन की वो दलीलें हार गईी, जिसकी बेस पे, आपोजिशन ने पूरे चार से पांच माँ पारलिमेंट के उजर गमाल बनाया, कि सिर्फ और सिर्फ हम उस वक्त कमेट्टी इसके अंदर आएंगे, मेमरान बनेंगे, या चेर्मेन बनेंगे, जब शबा उनकी जिद हटदर्मी और अना के आगे पाकिस्तान के अवाम के मफाद को मकदम रखते हुए, मानते हुए, उस जिद को माना, और आपने देखा कि आज वो लोग जो पाकिस्तान की पारलिमेंट की उस साख को दाव पे लगा के पबलिक अकाउंट के चेर्मेंट बनेंगे पबलिक अकाउंट के आज वो लंडन में खुद साखता जलावतनी का इलाम करते पिर रहे हैं और अपनी जगह अपने जानशीन नामिजद कर रहे हैं, तो जानशीनों की फाउश से आपके तुस्त से सिरफ एकी सवाल है मेरा, कि अब तर्जमानी आप किस कि करेंगे, जो लिडर आफ दी अपोजिशन हैं, वो लापत हैं और पबलिक अकाउंट के चेर्मेन का पता नहीं हैं कि वो नया जो जानशीन मकरर किया है, वो कब नामिजद की जद में आ रहे हैं, शायदा कान साहब और खाजा असा साहब आरेडी नामिजद की पेशियां भुगद रहे ह तो मेरी सिरफ एक ही अपील है, कि हमने, सबने जो यहां बैठे हैं, पाकिस्तान के अवाम की अदालत में जवाब देना है, पाकिस्तान का टैक्स पेर का पैसा, हक हलाल तरीके से, आपकी फ्लाव बेबूत पे खर्चोना चाहिए, आपके मुफाद पे खर्चोना चाहिए, और जो एक बाई फरार हो चुके, दूसरे बेमारी की आड़ में फरार की तियारियों में हैं, मैं उनसे सिरफ यह कहना चाहती हूँ, कि इस अवाम को गुमरा करके, इनको वरगला के, बेवकूब बना के, आप चले गए हैं, आप नैब की अदालतों में आके, अपनी सियास को बचाएं, स्वालों के जवाब दें, क्योंकि सियासदान हमेशा, ऑवाम में जीना और अवाम में मरना पसंद करता है, वो महलों में जी के, तूकि महल की अंदर, लंडन के पूरसाइश महलों में जो जी तो लेंगे लेकिन अवाम में वो सियासी तोर पे खतम हो जाएंगे जो लोग अवाम में जीते और मरते हैं वो ही जिन्दा रहें या मर जाएं अवाम के दिलों में हमेशा जिन्दा रहते हैं